क्योंकि आपको cause नहीं पता, आपको सबब नहीं पता, आपको इसकी proper diagnosis नहीं पता, कि किस वज़े से आपको जो है oligosphermia या zoosphermia है, इसी तरीके से सेम जो हमने आपको बताए है sexual disorders, कि वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वहाँ पर भी sexual disorders के भी सिर्फ और सिर्फ यही causes और सबब नहीं होते हैं, जो हमने बताए हैं, इसके लावा multiple causes और असबाब और भी होते हैं, जिसकी वज़े से sexual disorders लोगों में होते हैं, अगर आपके अंदर sexual disorders हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ हर्मोनल इंबालेंस की वज़े से, life style modification की वज़े से, तो ये वाज़े दरीशाग इर हैरत करने वाले होंगे, हैरत इंगेज इसके effect आप लोगों को देखनों की मिलेंगे, तो आप लोग दोनों चीज़ों को एक साथ मिलाकर इस्सेमाल कर लीजिए,